भारती जनता पार्टी को हटाने के लिए संकल पलिया और उसी के लिए यात्रा पर निकले हैं। मुझे उम्मीद है कि इनका समाज, जागरोग समाज होकर के भारती जनता पार्टी ने जिस सरीके से भेदवाब की राजनीत को बढ़ाया। भारती जनता पार्टी ने नफरत की राजनीत को बढ़ाया, भारती जनता पार्टी ने गरीबी विरोजगारी बढ़ाई, भारती जनता पार्टी ने किसान को दुखी किया, भारती जनता पार्टी ने आर्थिक रूप से प्रदेश और देश को कमजोर किया, भारती जनता प इनके समाज और इनके दल का बड़े पेमाने पर सही हुग मिलेगा अगले स्के बार ब्यापार सबाब रियागराद में केशो मौरिया ने की और उन्होंने कहा कि जाली डार और लूगी वाले गुंडों का आतंक हुआ करता तो जो हमने खतम कर दिया तो इसको किस तरह से आप दिखते हैं यह क्या एक कोशी से बोलड़ाइस करने की भादी जन्ता पार्टी के नेताओं की भाषा और बदलेगी जैसे जैसे चुनाव करीब आएगा भाषा और गंदगी और बुराई और जितनी भी गंदी भाषा हो सकती भाधी दिनता पार्टी की होगी क्योंकि आज अगर उनसे ये पूछा जाए कि वेपारी की आमदनी आदी हो गई है वेपारी की आमदनी मुनाफ़ा आदा हो गया है और जिस तरह के फैसले बाते देंदा पार्टी ने लिये हैं उससे मेंगाई दोगनी हो गई है अगर आमदनी आदी है मुनाफ़ा आदा हुआ है और मेंगाई दोगनी हो गई है तो ना किसान खुशाल हो सकता है ना वेपारी खुशाल हो सकता है और इनके फैसलों से चाहे वो नोडबंदी रही हो चाहे जी एस्टी रही हो या सरकार में जिस तरीके के भेस्टा चार है आज हर वर के लोग परिशान है जहां तक पहनाबे की बात है जहां तक और तमाम सवाल उठाये जा रहे हैं चुनाओं से पहले भार्दी जंता हर एक जंता को हर वर को धोगा दिया इसलिए उत्तपदेश की जंता ने मन मनाया है कि इस बार योगी सरकार नहीं होगी उत्तपदेश में योगी सरकार होगी जो उत्तपदेश को खुशाली के रास्ते पर जाएंगे और मुझे लगता है जिन्हें कुर्सी न मिली हो इस्टूल न मिला हो जिन्हें कुर्सी न मिली हो स्टूल न मिला हो जिन्हें और शायद बैठने के लिए स्टूल मिला तक्ति उनकी लग नहीं पाई लगता हूंने मुखंती जी का पैसा